ReEducation के इस प्लेटफॉर्म पर यदि आप नए हो तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।
नमस्कार दोस्तों, ReEducation Academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। और आज के इस सेशन में हम लोग ई रूपी के बारे में जो है चर्चा करेंगे कि ई रूपी क्या है और ई रूपी किस क्षेत्र से संबंधित है, इसका क्या प्रभाव है, वैश्विक स्तर पर ई रूपी से संबंधित जो अवधारणाएं हैं वह किन किन देशों में अपनाए जा रहे हैं और एक महत्वपूर्ण जो मुद्रा पूरी दुनिया के लोगों को और अर्थव्यवस्थाओं से जो है जुड़ी रही, उससे मिली रही, प्रभावित करने का कार्य किया, वो था क्रिप्टो करेंसी। तो इससे इसको जोड़ करके देखेंगे कि यह किस रूप में इससे संबंधित है, इससे किस रूप में इसका अंतर है। तो हम लोग ई रूपी के बारे में जो है चर्चा करेंगे। जो है ई रूपी, ई रूपी, अब इसमें हम लोग जो है ये क्या है इसको देखेंगे, इससे संबंध है इसको देखेंगे, इसके क्या प्रभाव है इसको देखेंगे, और वैश्विक वितरण, वितरण का मतलब जो है प्रारंभ, और क्रिप्टो करेंसी, क्रिप्टो करेंसी से जो है ये किस रूप से जो है संबंधित है, इस पॉइंट को हम लोग इसमें देखने का प्रयास करेंगे। देखिए, बदले हुए जो है परिदृश्य में कमीशन के जो है अप्रोचेज में जिस तरीके से चेंज आए हैं, आप लोगों को कोई भी टॉपिक हो, छोटा हो या बड़ा हो, हमेशा से उसको कॉन्सेप्चुअल तरीके से पढ़ने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि अगर आप अवधारणात्मक रूप से कॉन्सेप्चुअल तरीके से जो आप उसको तैयार करते हैं तो आप ना केवल जो है प्रीलिम्स के क्वेश्चन में बल्कि मेंस में अगर उससे टिप्पणी पूछे जा रहे हैं, क्योंकि आज की डेट में चाहे वो UPSC हो चाहे वो यूपीएस UPPSC हो, टू the point आपसे आंसर जानने के लिए जो है प्रयास करता है। और इसी अप्रोच के अंतर्गत वह एक क्वेश्चन में दो दो तीन तीन टिप्पणी भी उस पर पूछता है कि आप उसके बारे में क्या जानते हैं। तो अगर आप इन तरीकों से जो है किसी भी टॉपिक को कवर करने का प्रयास करते हैं तो निश्चित तौर पर आपका एक व्यापक दृष्टिकोण होगा और आपको न केवल प्रीलिम्स में बल्कि मुख्य परीक्षा के स्तर पर भी सवालों को हल करने में जो है सक्षम और सफल होंगे। तो यहाँ पर अभी ई रूपी लिखा हुआ है, ई रूपी अभी हाल में ही जो है आरबीआई के द्वारा यह निर्णय लिया गया है कि भारत की अर्थव्यवस्था में डिजिटल मुद्रा के रूप में ई रूपी को जो है प्रारंभ किया जाएगा। अर्थात ई रूपी भारत में केंद्रीय बैंक की तरफ से प्रारंभ किया गया एक डिजिटल करेंसी है और इसकी जो स्थिति है वह वैध है, यानी कि इसको कानूनी दर्जा प्राप्त होगा। यह सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि चूंकि केंद्रीय बैंक के द्वारा प्रारंभ किया जा रहा है इसलिए इसके जो स्थिति को जो है, इसका स्टेटस जो है वो वैलिड होगा, वो उसको जो है कानूनी रूप जो है दिया गया है। तो कुल मिलाकर के ई मुद्रा या ई रूपी जो है केंद्रीय बैंक के द्वारा प्रारंभ किया गया एक डिजिटल मुद्रा है जिसे कानूनी दर्जा प्रदान किया जाएगा और यह अर्थव्यवस्था के क्रियात्मक पक्ष को जो है एक दूसरे तरीके से जो प्रभावित करेगा, जिससे कि जो है फिजिकल मुद्रा के स्थान पर भी इसको प्रयोग किया जाएगा और उसका वही प्रभाव होगा जो फिजिकल मुद्रा का होता है। यद्यपि यहाँ पर इस बात को समझना आवश्यक है, अभी जो आरबीआई के द्वारा निर्णय लिया गया है वहां पर फिजिकल मुद्रा को हटा करके इसको प्रयोग नहीं किया जा रहा है, बल्कि एक पायलट प्रोजेक्ट के रूप में जो प्रयोग किया जा रहा है। अब ये पायलट प्रोजेक्ट क्या होता है कि पायलट प्रोजेक्ट का मतलब ये होता है कि इसे जो है सार्वभौमिक रूप में सभी क्षेत्रों के लिए, सभी कार्यों के लिए नहीं, बल्कि कुछ विशिष्ट कार्यों के लिए इसे प्रयोग में लाया जाएगा और यदि इसकी सफलता जो है उस क्षेत्र में स्थापित होती है तो इसे पूरे क्षेत्र के रूप में लागू कर दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर के इसे जो है पायलट प्रोजेक्ट के रूप में लागू किया जा रहा है और केंद्रीय बैंक के द्वारा प्रारंभ किया गया एक डिजिटल मुद्रा है जिसे कानूनी दर्जा प्राप्त होगा। तो उम्मीद करते हैं कि क्या के जो है सवाल का आप जवाब पा गए होंगे। संबंध क्या अर्थव्यवस्था से जो है संबंधित है, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र में मुद्रा के स्थानांतरण से संबंधित है, लेन देन से संबंधित है, या किसी वस्तु के मूल्य के मापन के रूप में इसका जो है प्रयोग किया जाना संभव हो सकेगा। तो कुल मिलाकर के ई रूपी जो है अर्थव्यवस्था से संबंधित है, मुद्रा के लेन देन के रूप में या मुद्रा के जो है स्थानांतरण के स्थान पर इसका प्रयोग जो है किया जाना संभव हो सकेगा। अब प्रभाव का क्या है कि इससे जाहिर सी बात है कि डिजिटल मुद्रा है तो इससे इकोनॉमी को डिजिटलाइज करने में जो है मदद मिलेगी, जो कि भारत के जो है डिजिटल इंडिया के रूप में प्रारंभ किए गए सरकार के एक योजना से भी जो संबंधित है। तो ये समझिए कि ई रूपी जो है एक डिजिटल मुद्रा है और ये डिजिटल मुद्रा के रूप में इकोनॉमी को भी डिजिटलाइज करेगा। और रुपए के यानी कि जो करेंसी होती है उसके फिजिकल होने के कारण से उसके साथ जो नेगेटिव एस्पेक्ट जुड़े होते हैं, उसका पुराना होना, कमजोर होना, फट जाना, रखने की जो है सुरक्षा इत्यादि चीज़ों को भी जो है वो प्रतिस्थापित करेगा और डिजिटली लेन देन के लिए जो है ये उपलब्ध होगा। तो एक इसमें एस्पेक्ट हो जाता है कि अर्थव्यवस्था का डिजिटलाइजेशन इसका जो है एक उद्देश्य होगा। दूसरी तरफ जो है मनी लॉन्ड्रिंग को भी रोकने में जो है ये मदद करेगा। और एक और बात है कि जैसे हम जब मुद्रा को कहीं पर भेजते हैं, धनराशि को कहीं पर भेजते हैं, तो उसके आयात मतलब भेजने और प्राप्त करने में भी शुल्क अदा करना पड़ता है। तो जहां पहले जो है सेवन परसेंट हुआ करता था, अब उसको जो है टू परसेंट तक जो है ला करके निचले स्तर पर स्थापित किया जाएगा। यानी कि इस तरीके के भी शुल्क में कमी होगी। अगर ये तो छोटे स्तर की बात है, जब बड़े अमाउंट बड़े कॉर्पस पर जो है ये परसेंटेज अप्लाई किए जाते हैं तो एक बहुत बड़ा गैप जो है उसमें क्रिएट होता है। तो कुल मिलाकर के ये चीज़ आती है प्रभाव में कि अर्थव्यवस्था को डिजिटलाइज करने में जो है मदद मिलेगा, मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने में मदद मिलेगा और शुल्कों के रूप में जो है अदा किए जाने वाले धनराशि को भी जो है कम किया जाना संभव हो सकेगा। वैश्विक स्तर पर अगर हम वितरण की जो है बात करें तो दो हज़ार बीस ईस्वी में पहली बार जो है वो बहामास में जो है इसको प्रारंभ किया जा चुका है और वैश्विक स्तर पर लगभग नौ देशों में जो है ये शुरू किया जा चुका है और चौदह देश लगभग इसकी तैयारी कर चुके हैं और इसी के साथ में भारत में भी जो है इसे जो प्रारंभ किया जाएगा। आप लोगों को जानकारी भी होगी कि बजट दो हज़ार बाईस में भी जो है ये घोषित किया गया था कि ई रूपी के रूप में डिजिटल मुद्रा प्रारंभ किया जाएगा और इसी पहल के अंतर्गत जो पायलट प्रोजेक्ट के रूप में आर बी आई के द्वारा भी घोषणा किया गया है कि डिजिटल मुद्रा लॉन्च किया जाएगा। तो इस तरीके से वैश्विक स्तर पर भी जो है ये एक्सरसाइज में है और नौ देशों में प्रारंभ हो चुका है और पहला देश चूंकि बहामास है तो इससे भी संबंधित क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो बहामास पहला जो है वो देश है जहां पर जो है डिजिटल मुद्रा को केंद्रीय बैंक के रूप में जो प्रारंभ किया गया है। अभी यह क्रिप्टो करेंसी जैसे एक बिटकॉइन और इसी तरीके से कई ऐसे मुद्रा है जो क्रिप्टो करेंसी के रूप में प्रारंभ है, ये भी डिजिटल फॉर्मेट में है, परंतु अंतर यह है कि यह जो है किसी देश के केंद्रीय बैंक के द्वारा जो प्रारंभ नहीं किया गया है, जैसा कि डिजिटल मुद्रा ई रूपी को देश में जो है केंद्रीय बैंक के रूप में जो प्रारंभ किया गया है। दूसरी तरफ यह है कि क्रिप्टो करेंसी को कोई वैधता जो है देश में नहीं है, बल्कि ई रूपी जो कि डिजिटल मुद्रा के रूप में है इसे जो है यहाँ पे कानूनी दर्जा प्राप्त होगा। तो यह कुल मिलाकर के जो है ई रूपी जो कि डिजिटल मुद्रा के रूप में जो है केंद्रीय बैंक आर बी आई के द्वारा जो है प्रारंभ किया जा रहा जो एक पायलट प्रोजेक्ट है उससे संबंधित फैक्ट एंड फिगर्स थे, जिसे कॉन्सेप्ट में जो है समेटते हुए आप तक पहुंचाने का जो है प्रयास किया जा रहा है, जिससे कि एक कॉन्सेप्ट आपके माइंड में जो है बन सके। यह केवल एक उदाहरण है।
इसका उद्देश्य केवल सूचना देना या इस विषय पर तैयारी कराना ही नहीं है, बल्कि आपकी एक सोच को भी जो है विकसित करना है, आपकी सोच को जो है इस तरीके से बदलना है कि जिससे आप इस पैटर्न पर अपनी तैयारी कर सकें। न केवल इकोनॉमी बल्कि सभी सब्जेक्ट्स के बारे में जो है आप एक बेहतर जो है दृष्टिकोण विकसित कर सकें। तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। पुनः अगले सेशन में हम कुछ और टॉपिक के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।